सब्सक्राइब करने के लिए आपकी कॉंपिटिटिटिव जैम्स के क्वेस्टन को यू नो वी फंडा यानि अमेजिंग सौर्ट ट्रिक के तुरू सॉल्व करने के लिए यार सब्सक्राइब करने के सब्सक्राइब करने के सारी जो पॉसिवल ट्रिक्स आपके रहेंगी बढ़िया-बढ़िया जो आपकी यूनिट्स है उनसे प्रॉब्लम्स सारी मैंने आपको सिखानी है तो here is the question this is the question you just read the question very carefully मैं भी read कर लेता हूँ और जल्दी से देखते हैं दोस्तों question का solution हम कितनी जल्दी solve कर सते हैं so let's see question में पढ़े लेता हूँ आप भी पढ़े लेता हूँ आप भी पढ़े लो question is that a photo sensitive metallic surface has work function h nu naught if photons of energy 2 h nu naught ये इस पर फोकस करना है photon की जो energy आड़े that is 2 h nu naught fall on this surface the electrons come out with the maximum velocity 4 into 10 is to power 6 meter per second okay so when the photon energy increases to 5 h nu naught the maximum velocity of electron will be मतलब जब उसकी energy increase okay 5 h nu naught हो जाती है तो तब उसकी maximum electron जो महाँ से इमेट हो उसकी maximum velocity we have to calculate okay let's see तो दोस्तों जो इसमें data के विए जल्दी से केवल उस पर फोकस करना है उसको लिखना है कोई longer solution ही करना है जो actual concept है वो बाद में जिख लेंगे बट फिलाल अमने कैसे सिखना है यह मैप को सिखाने वाल हो so let's see the question question is that कि उसमें clear बोला गया है जो data में focus कर रहा हूं उसने बोला है metallic surface है और उस पर photon की energy incident की जा रही है तो electron उसको absorb कर गया है ऐसे बागता है किसी velocity V1 के साथ जो पहली velocity उसको V1 दे रहा हूं maximum velocity that is 4 into 10 raise to power 6 meter per second आपको जो पहली energy के बिना है that is 2H new knot यानी जो energy है वो 2H new knot incident जो energy है photons की वो यह ही दे रखी आपको तो आप इस पर focus करेंगे के वाल फिलाल okay फिर उसने बोला CM surface पे energy जो incident हो इसको increase कर देगा question को पढ़िये के वाल आपने इसी चीज़ पे focus करना है फिर से जो electron यहां से emit होगा उसकी velocity निखालने है let's see what V2 है maximum velocity निखालने है जो energy आपने इस बार डाली है 2H new knot नहीं 5H new knot means यह आपने energy incident यहां पे कराई है 2H new knot तब velocity यह थी अब आपने यहां पे incident कराई 5H new knot then what is the velocity of electron जो यहां से emit होगा so what is the V funda what is the sort trick to solve this problem you just write down आपने बस क्या देखना है जो पहली energy है H new knot का coefficient देखो यह रहा 2 इस 2 को निकालो ठीक है आप इस 2 में से 1 subtract करके लिको 1 subtract करना है H new knot का coefficient देखना है 5 उसमें से भी 1 subtract करो मतलब आप बोलना चाहरे हो कि 1 subtract करना है बिलकुल initial energy का जो H new knot है 2 है तो 2 में से 1 subtract करना है H new knot उसका coefficient 5 है उसमें से भी 1 subtract करना है यह मिलेगा 4 ओके आप यह जो 1 आया है और यह 4 आया है यह जो 1 आया है तो 1 by 4 करेंगे इसका under root लिखेंगे and you just write down जो पहली velocity थी वो लिखेंगे और जो दूसरी पुछी रही है उससे divide करेंगे and you will get the answer finally आप देख सकते हूं यहां से आपको question आजाएगा दोस्तों और direct यह you can solve that problem आपको V1 दे रखी है V2 आपने calculate करनी है तो देखो 1 by root of 4 है तो you can write that is 1 by 2 so it is V1 by V2 cross multiply कर दो यार तो V2 आगे आपको 2 V1 और V1 velocity आपको direct दे रखी है you just multiply that V2 is what? 2 into that is 4 into 10 to power 6 8 meter per second here is the required velocity जो आपने calculate करना था आप देख सकते हो आपने focus क्या करना है अभी मैंने इस concept को आपको समझाना है इसलिए मैं time ले रहा हूँ आपको समझाने के लिए next question इस टाइब को बरहेंगे फटाक से देख के उड़ा देगे concept फिर से repeat कर देता हूँ क्या बोला मैंने जो भी energy given होगी इसमें H new note का जो coefficient होगा उसमें से 1 subtract करना है जो भी आएगा उसको consider करेंगे फिर energy change करेंगे जो दिया है H new note का कोफिशेंट होगा उसमें से 1 subtract करना जो भी आएगा उसमें फुबस करेंगे फिर उसको पूरे को पहले वाला और दूसरे वाला अब next question देखेंगे similar type of question और solve करेंगे by using this trick Okay So, आप जो दूसर question मैंने दिया है आपको दोस्तों उसको आपने solve करना है within fraction of second कैसे ऐसे विद्व जांवाल style बार-बार में आपको सिखाने कोशिस करो जितनी जल्दी वो पटक रहा हो अपने question को ठागे बडगना है किसे विफंडा style में विफंडा trick से आफी के लिए है दोस्तों मैंने आपे लिख दिया question में क्या given है question में given है कि जब incident frequency यह है तो उस समय velocity of electron जो emit हो रहा है V1 है फिर उसने frequency को change किया incident frequency को change किया तो यह है और उस पर emit होने वाले electron की velocity हो गई V2 तो वह आपसे बोल रहा है कि बताओ V1 और V2 की ratio क्या होगा okay you have to calculate the ratio of V1 and V2 तो 9 problem मैंने क्या बोला मैंने क्या बोला what is the V funda V funda is that frequency हो यह energy हो उसका coefficient जोग है frequency है इसका coefficient देखो 2 है आब 2 मेंस 1 subtract करना 2-1 तो क्या बचेगा 1 इसका new note का coefficient क्या है 5 इसमें से 1 subtract करो 5-1 1 ही करना है हमें सद्यान रखना है ठीक है तो this is 4 no problem at all पहले बाद नंबर जो आया दूसरे नंबर जो आया दोनों को root में लिखेंगे पहला divided by दूसरा is equal to velocities का ratio V1 over V2 यह है trick इसी को आपने follow गरना है attention ही लेने का बहुत ठीक है you just use this one तो अगेन यार यह सेम ही ratio नहीं आ रहा है data तो सेम ही है यह frequency यह इंडरेक्ली वाप energy थी तो this is 1 by 2 now you just check out the options यह आपका answer है required answer बहुत जल्दी आप कर सकते हो आप देख सकते हो आप दुबारा से मैंने slow slow एकदम आपको समझा भी दिया है दिमाग में आपने बढ़ी अज़े बढ़ा लेना है यह जितने भी फंडे आपने design कर रहे है and all they are for you guys जिससे कि आपकी need की preparation बहुत बहतरीन हो सके concept के साथ कुछ tricks भी आपने सीख के जाने है जिसे वो questions जो इन tricks पर dependent होएंगे आप fraction of second पर करेंगे time बचाएंगे और maximum questions solve करके आएंगे यही main criteria होता है comedy exam को fight करने का accuracy के जाएथ okay actual solution किया इसका here is the actual solution okay you just compare now okay and guys आपने यार मैं महानत कर रहा हो आपके लिए आपने भी महानत करनी है बस थोड़ा सा return आप से मिरको चीए किस form में subscribe करना जिससे कि आपकी मैं help कर सकूँ अच्छे आपके दोस्तों की help कर सकूँ आपकी competitive exam को crack करने के लिए दोस्तों तो अच्छे से कर दें यह video और अगर यह content आपको अच्छा लग रहा तो आपने obviously you know अपने मन से अगर आपको लगते है कि subscribe करना तो आप subscribe करें channel को share करें video को यार and all the best आपको अच्छेश